आप सभी को जय माता दी, जय भोलेनाथ। मैं आपकी अपनी गुरुमा महामंडलेश्वर अंजनी देवा दास जी महाराज। आप सभी को प्यार भरी जय माता दी। कार्तिक मास की हार्दिक शुभकामनाएँ। हम सब कार्तिक महात्म्य को सुन रहे हैं और कार्तिक महात्म्य को सुनने से ही हमारे घर में सुख समृद्धि का वास होता है। मैं पूरे विश्वास के साथ कहती हूँ कि जो भावपूर्ण होकर इस कार्तिक महात्म्य को सुनता है और निजी जीवन में इस विचार को उतार लेता है, उसके घर में कभी धन धान्य की कमी नहीं होती, उसके जीवन में कभी सुख और शांति की कमी नहीं होती। इसलिए कार्तिक महात्म्य का तीसरा अध्याय मैं बहुत ही भावपूर्ण रूप से आपको सुना रही हूँ, क्योंकि हम वैष्णव संप्रदाय से हैं और पूरे अनुष्ठान को पूर्ण रूप से निभाते हैं, व्रत भी रखते हैं, धरती पर सोते हैं, तुलसी धारण करते हैं, सुबह जल्दी उठते हैं, तेल नहीं लगाते हैं, भगवान का भजन करते हैं, नाम जाप करते हैं, गुरु को प्रणाम करते हैं, तुलसी को ग्रहण करते हैं, गंगा जी से स्नान करते हैं, गंगा जल को ग्रहण करते हैं। कहते हैं कि पुण्य विधि को निभाने वाला स्वयं ईश्वर हो जाता है। हम तो ईश्वर के दास हैं और दासों को केवल इतना ही कर्म करना चाहिए कि वे अपने भगवान को प्रसन्न करते रहें। कल का जो तृतीय अध्याय आप सुबह सुनेंगे तो मैं आपको बता दूँ कि कल करवा चौथ का व्रत रहेगा। सभी स्त्रियों से ये प्रार्थना है कि करवा चौथ के साथ साथ कल की कार्तिक महात्म्य को अवश्य सुने। कार्तिक महात्म्य को सुनने मात्र से ही कई जन्मों का बंधन हमें हमें पति के रूप में प्रदान होता है। यानी अगर आपको अपने पति की उम्र को लंबा करना है, सुख शांति समृद्धि है और यही रिश्ता आप बार बार कामना करें कि आपको प्रदान हो, तो ये तृतीय अध्याय आपके लिए है। ध्यान से सुनिए और अपने व्रत को कई गुना बेहतर बनाइए। भगवान से प्रणाम कीजिए, लक्ष्मी नारायण का ध्यान कीजिए, कार्तिक मास के पवित्र मास को प्रणाम कीजिए, गणेश भगवान का ध्यान कीजिए। कहते गणेश जी का ध्यान करने से सभी चीजें बहुत आनंदित हो जाती हैं। तो सुनते हैं तीसरा अध्याय। <clears throat> मैंने आपको बताए थे दो अध्यायों के अनुसार सत्यभामा ने भगवान श्री कृष्ण से बड़ा ही सुंदर प्रश्न किया कि सोलह हजार रानियाँ हैं, सोलह हजार रानियों में सबसे प्रिय रानी मैं हूं आपके लिए, तो ऐसा कौन सा कर्म मैंने किया जिसके मात्र से ही आप ईश्वर मेरे पति रूप में मुझे प्राप्त हुए हैं। ऐसे में भगवान श्री कृष्ण ने मुस्कुराते हुए मुख से सत्यभामा के हाथ को पकड़कर उसे कल्प वृक्ष के नीचे बिठाया और कहा कि तुमने मेरी पिछले जन्म में बहुत तपस्या की, बहुत आराधना की और इसी आराधना, तपस्या और कार्तिक महात्म्य को सुनने मात्र से ही मैं तुमसे प्रसन्न हूँ और इसलिए इस जन्म में मैं तुम्हारा पति भी हूँ और तुम मेरी सबसे प्रिय रानियों में से एक हो।
तो मैं आपको आज उसी से ही जुड़ते हुए आगे तीसरे अध्याय को सुना रही हूँ। सत्यभामा बोली, आप सभी काल में व्यापक और सभी काल आपके आगे समान है, फिर यह कार्तिक मास ही सब मासों में से श्रेष्ठ क्यों है? क्योंकि भगवान ने ही सब कुछ बनाया है, तो आपने के द्वारा सब कुछ बना है, सब आपके ही हाथों से हुआ है, फिर भी ये इतना प्रिय मास आपको क्यों लगता है? तो इन तिथियों में से, क्योंकि मास में से मैंने आपको बताया, सब मासों में से सर्वश्रेष्ठ मास भगवान श्री कृष्ण को कार्तिक मास लगता है। और अगर हम दिनों की बात करें तो दिनों में सबसे सर्वश्रेष्ठ भगवान को एकादशी का दिन लगता है। तो वो कहते हैं कि आप इसका कारण बतलाओ कि ये दोनों ही आपको इतने अत्यधिक प्रिय क्यों हैं कि जो भी एकादशी और कार्तिक के नियमों को निभाता है वे भक्त आपको बहुत प्रिय हो जाता है। तब भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि हे प्रिय, तुमने मुझे बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है, क्योंकि कलयुग में इस प्रश्न के उत्तर की कामना हर कोई चाहता है। सुनो, मैं तुमको इसको बतलाता हूँ कि इस प्रकार से ये विचार उन्होंने बताए हैं। इसी प्रकार एक बार महाराज बैन के पुत्र राजा पृथ्वी ने भी इसी प्रकार का प्रश्न उत्तर में देव ऋषि नारद जी से ये प्रश्न कर लिया कि हे नारद जी, कार्तिक मास की आप मुझे महिमा बतलाएं कि कार्तिक मास की क्या महिमा है जिसको कर्म करने से भगवान श्री हरि हमसे प्रसन्न हो जाते हैं। राजा पृथ्वी के प्रश्न पर देव ऋषि नारद जी ने उनको बड़ा ही सुंदर संवाद सुनाया कि हे राजन, एक समय शंख नामक एक राक्षस बड़ा ही बलवान और अत्याचारी हो चुका था। उसने अपने अत्याचारों से तीनों लोकों को बहुत परेशान कर रखा था। उस शंखासुर ने स्वर्ग में रहने वाले देवताओं को जीतकर इंद्र आदि देशों लोकपालों के अधिकारियों को छीन लिया था। यानी वे जो शंख राक्षस था उसने देवताओं का सिंहासन तक छीन लिया और जितने भी उनके पास अधिकार थे वे सभी अधिकार शंख सुर जो राक्षस था उसको प्रदान हुए। उससे डरकर सभी देवता जो है सुमेरु पर्वत की गुफाओं की कुटुंबियों के साथ कुछ दिनों के लिए वहां जाकर छुप गए। वे सुमेरु की गुफाओं में निश्चित होकर वहीं रहने लगे। तब उधर से शंखासुर को पता चला कि देवता जो है उस सुमेरु पर्वत के अंदर बड़े ही आनंद के साथ रह रहे हैं और उनके पास कुछ है नहीं, कोई अधिकार नहीं है, कोई स्वर्ण नहीं है, कुछ भी नहीं है, केवल एक पर्वत की कंदराओं में वह इतने आनंद के साथ कैसे रह रहे हैं। तो शंखासुर के मन में एक शंका आ गई। उन्होंने कहा कि मुझे पता कर कर बताओ कि वो इतने प्रसन्न कैसे हैं। जब वहां जाकर उनको पता चला कि कुछ भी नहीं है उनके पास, सारे अधिकार छिन गए, फिर भी देवता इतने प्रसन्न है, इतने बलवान है। यह सोचते सोचते वे इस परिणाम पर पहुंचा कि उसे पता चला कि जितने भी देवता हैं उनके पास वेद मंत्रों का बल है और वेद मंत्रों के बल से ही वे इतने बलवान हैं। अगर उनसे वेद ही छीन लिए जाएं तो वे अपने आप ही निर्बल हो जाएंगे। देव ऋषि नारद बोले, ऐसा सोचकर असुर शंख ने भगवान विष्णु को सोते हुए देखकर वे सत्य लोक में वेद को चुराने ही चले गए। उनको आता देखकर भगवान श्री विष्णु जी ने अपनी नियत जानकर उनके डर के मारे वे बीज मंत्रों के साथ समुद्र के जल में जाकर छिप गए। शंख भी वेद मंत्रों तथा बीज मंत्रों को ढूंढता हुआ समुद्र में प्रविष्ट हो गया, लेकिन ना तो उसके वेद मंत्र मिले और ना ही उसे किसी भी प्रकार का बीज मंत्र प्राप्त हुआ। जब शंख समुद्र से निराश होकर वापस लौटा तो उस समय श्री ब्रह्मा जी पूजा की सामग्री लेकर सब देवताओं के साथ भगवान विष्णु की शरण में पहुंचे और भगवान को गहरी नींद से जगाने के लिए वे वहां भजन करने लगे, गाने लगे, नाचने लगे, धूप और गंध आदि से बार बार उनका पूजन करने लगे। धूप, दीप, नैवेद्य आदि अर्पण करने पर भगवान की निंद्रा जो है वह टूट गई और वह देवताओं सहित श्री ब्रह्मा जी को अपनी पूजा करते हुए देखकर अत्यधिक प्रसन्न हो गए और उनसे कहने लगे कि मैं आप लोगों के इस कीर्तन और मंगलाचरण से बहुत ही अति प्रसन्न हूं। आप अपना अभिष्ट वरदान मुझसे मांगे, मैं अवश्य प्रदान करूंगा। जो मनुष्य आश्विन शुक्ल पक्ष की एकादशी से देव उठनी एकादशी तक ब्रह्म मुहूर्त में उठकर मेरी अर्चना करता है, मैं उनसे बहुत ही प्रसन्न हो जाता हूँ। यह जो पाद, अर्ध, आचमन और जल आदि सामग्री आप लोग मेरे लिए लेकर आए हैं, वे अनंत गुण वाली होकर आपका ही कल्याण करेगी। शंख जो वेद चुराकर ले गया है उसके सब समुद्र में ही विराजमान है। जिन वेदों को चुराने के लिए वह आए थे और जो वेद उसने चुराए हैं वे सभी समुद्र में स्थायी रूप से वास कर रहे हैं। मैं उस शंखासुर को मार के आता हूं। आज से मंत्र, बीज और वेदों के साथ चार वेद प्रति वर्ष कार्तिक मास में जल में ही विश्राम करेंगे। अथवा भगवान श्री विष्णु जी ने कहा कि कार्तिक मास जब भी लगेगा, जो चार वेद हैं वे समुद्र के जल में विश्राम करेंगे और जब मैं मत्स्य का रूप धारण करके समुद्र में जाता हूं और आप लोग भी ऋषि महर्षियों के साथ लेकर मेरे पीछे पीछे आ जाइए। जो कार्तिक मास में पहर रात्रि पहले स्नान करते हैं, वे निश्चय ही अक्षय फल को प्राप्त हो जाते हैं। वे अज्ञात में अमृत स्नान का फल प्रदान करते हैं। हे देवेंद्र, जो कार्तिक मास में व्रत करता है, उन्हें सब प्रकार से धन, पुत्र पुत्री आदि देते रहना और जो भी उनके जीवन में विपत्तियाँ आए, उनसे बचाते रहना, ऐसा भगवान श्री हरि विष्णु जी ने कहा। और कहा कि हे धनपति कुबेर, मेरी आज्ञा के अनुसार तुम अपना धन धान्य बढ़ाते रहना, क्योंकि इस प्रकार का आचरण करने वाला प्राणी मेरा रूप धारण करके जीवन को मुक्त हो जाता है। जो भी व्यक्ति मेरे को प्रसन्न करने हेतु मेरे ही द्वारा अपने आचरण को बनाता है और भक्तिमय हो जाता है, उनके घर में जो है सदैव धन धान्य को बढ़ाते रहना। जिससे विधि पूर्वक यह उत्तम व्रत करेगा, उसे सब प्रकार से लोगों के लिए वह पूजनीय हो जाएगा। कहने का मतलब है, जो व्रत रखते हैं, जो तपस्या करते हैं, जो वैष्णव संप्रदाय से जुड़ते हैं, जो धरती पर शयन करते हैं, जो लक्ष्मी नारायण की आराधना करते हैं, जो वेदों को पढ़ते हैं, जो महात्म्य को सुनते हैं, जो महात्म्य को सुनाते हैं और जो ब्रह्मचार्य का पालन करते हैं और अपने इष्ट आराध्य को धूप दीप नैवेद्य से उनका स्नान पूजन करते हैं, ऐसे लोग भगवान श्री हरि विष्णु जी कहते हैं, मेरे लिए स्वयं बड़े ही पूजनीय होते हैं। आप लोगों ने मुझे कार्तिक शुक्ल एकादशी तिथि को जगाया है। <clears throat> इसलिए यह एकादशी बहुत ही माननीय रहने वाली है और मुझको ये बहुत ही प्रिय भी लगती है, क्योंकि आज के दिन जब तुमने मुझे इतने आनंद के साथ जगाया है, भजन कीर्तन किया, मेरे को इतनी पूजा मेरे लिए आपने करी, मेरे ऊपर पुष्प चढ़ाए, नैवेद्य चढ़ाए, इसलिए ये जो समय है ये मुझे अत्यधिक प्रिय है। इसलिए शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि जब लगी, उसी एकादशी को भगवान श्री विष्णु हरि को हमने गहरी निद्रा से जगाया है। हे देवताओं, यह दोनों व्रत नियम पूर्वक करने से प्राणी मेरे बहुत समीप आ जाते हैं। इन व्रतों के करने से जो मुझे फल मिलता है वह अन्य व्रतों से नहीं मिलता है। भगवान विष्णु जी कहते हैं कि जो मेरा भक्त है, जो श्री विष्णु हरि जी का भक्त है, वे कार्तिक के व्रत रखे और अगर वे व्रत और एकादशी का व्रत रखता है तो वे भक्त मुझे बहुत ही प्रिय हो जाता है। इसलिए हर मनुष्य को सुखी और निरोग रहने के लिए कार्तिक महात्म्य और एकादशी कथा सुनते हुए उपयुक्त नियमों का पालन करना चाहिए। इसलिए सुबह उठकर स्नान करने का महत्व बताया जाता है। देखिए, मैंने कल भी किसी से चर्चा की थी, जो गुरु की सेवा करता है कार्तिक मास उसे सब कुछ देकर चला जाता है, क्योंकि कहते हैं भगवान रूठ जाए तो उसे मनाना आसान है, लेकिन अगर गुरु रूठ जाए <clears throat> तो भगवान भी उन्हें माफ नहीं करते हैं।
इसीलिए जब ये मास जो है पूरा गुरु का मास है, क्योंकि विष्णु भगवान सबके गुरु हैं और यही वो मास है जो गुरुओं को समर्पित किया जाता है और जो भी अपने गुरुओं की सेवा करते हैं, गुरु का नाम जाप करते हैं, गुरु के मंत्र का नाम जाप करते हैं, गुरु मंत्र की माला करते हैं, गुरु की पूजा करते हैं, उन्हें सर्वश्रेष्ठ मानते हैं और उन्हें सम्माननीय मानते हैं। तो भगवान विष्णु जी जो है इस मास में उन सभी भक्तों से बहुत प्रसन्न होते हैं और सभी को मंगल आशीर्वाद प्रदान करते हैं। इसी प्रकार से ये अध्याय जो है वे पूर्ण हो गया है। अगर आप चौथा अथवा चौथे के साथ साथ अन्य अध्याय भी सुनना चाहते हैं तो कमेंट में जय माता दी लिखिए और आपको ये कथा समझ में आ रही है कृपा कर मुझे बड़े प्रेम के साथ बताइए। आप सभी को प्यार भरी जय माता दी, जय भोलेनाथ, भगवान श्री हश, श्री हरि, श्री विष्णु, भगवान नारायण आप सभी को आशीर्वाद प्रदान करें और जीवन आपका मंगलमय बना रहे। आप सभी को ओम नमो नारायण, जय माता दी, जय भोलेनाथ।